हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। Welcome to Endeavour Prep. मेरा नाम है Suraj Choudhary. दोस्तों, अभी अभी यूएई के राष्ट्रपति भारत पहुंचे, अहमदाबाद के सरदार वल्लभ भाई एयरपोर्ट पर पहुंचे और वहां पर प्रधानमंत्री मोदी ने प्रोटोकॉल तोड़ करके उनका स्वागत किया और उसके बाद में दोनों का जो है पंद्रह मिनट का रोड शो भी होता है। दोस्तों याद रखना, ऐसा रोड शो हम पहले भी देख चुके हैं जब प्रधानमंत्री मोदी जापान के अंदर गए तो शिंजो आबे के साथ में उन्होंने ऐसा ही रोड शो किया था और उसके बाद में डोनाल्ड ट्रंप जब भारत आए थे उनके साथ में भी एक ऐसा रोड शो हमको देखने को मिलता है। अब ये जो मुलाकात है, ये जो रोड शो है, अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि देखो पिछले सात महीने के अंदर दोनों नेताओं की जो है चौथी मुलाकात है और जो पांचवी मुलाकात है वो फरवरी 2024 के अंदर फिर से दुबई के अंदर होने वाली है। अब ये पहुंचे थे, याद रखना, गुजरात 2024, वाइब्रेंट गुजरात 2024 के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए, जिसकी शुरुआत आपको पता होनी चाहिए कि 2023 के अंदर प्रधानमंत्री जब उस समय पर मोदी जी उस समय पर गुजरात के मुख्यमंत्री थे तभी ये शुरुआत की गई थी। अब ये दोनों की मुलाकात हुई, इन्होंने पार्टिसिपेट भी किया और वहां पर कुछ अग्रीमेंट भी जो है दोनों देशों के बीच में साइन हुए हैं। अब इन अग्रीमेंटों की जो संख्या है वो चार है। सबसे पहला अग्रीमेंट आपको एनर्जी सेक्टर के अंदर देखने को मिलता है, दूसरा हेल्थ सेक्टर में, तीसरा फूड पार्क के लिए और चौथा जो है पोर्ट कंस्ट्रक्शन के लिए गुजरात के अंदर है। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं हम लोग India और यूएई की। आपको पता होना चाहिए कि दोनों के दोनों जो है आई टू यू टू के सदस्य हैं। देखो आई टू यू टू क्या है, एक फॉर ग्रुप है जिसको जो है अक्टूबर 2021 के अंदर एस्टेब्लिश किया गया था अब्राहम अकॉर्ड के बाद में। और अब्राहम अकॉर्ड याद रखना यूएई और इसराइल के बीच का अकॉर्ड है, जहां पर उन्होंने अग्रीमेंट किया था कि हम जो है मैरीटाइम सिक्योरिटी, इंफ्रास्ट्रक्चर और ट्रांसपोर्ट के लिए साथ मिलकर के काम करेंगे। अब आई टू यू टू के दोनों सदस्य हैं तो वहां पर भी कुछ अग्रीमेंट हुए थे जिससे जुड़े हुए अग्रीमेंट फिर से जो है दोनों देशों के बीच में हुए हैं। बात करते हैं एनर्जी सेक्टर की, तो एनर्जी सेक्टर के अंदर आई टू यू टू के अंदर दोनों में अकॉर्ड हुआ था कि भाई दोनों देश मिलकर के काम करेंगे और हाइब्रिड रिन्यूएबल एनर्जी की बात यहाँ पर की गई थी। हाइब्रिड रिन्यूएबल एनर्जी पर दोनों दोस्त दोनों देश जो है बच्चे गुजरात के अंदर काम करेंगे, जिसके अंदर 300 मेगावाट का विंड और सोलर कैपेसिटी पर काम किया जाएगा। इसके साथ साथ यूएई बेस्ड जो फर्म्स हैं वो अपने पार्टनर भी ढूंढ रही थी भारत के अंदर, जिसमें वो नॉलेज और इन्वेस्टमेंट पार्टनर की मेन बात करते हैं। इसके बाद एक अग्रीमेंट जो है वो हेल्थ सेक्टर के अंदर हुआ है, साथ में फूड पार्क एस्टेब्लिश करने की बात गुजरात के अंदर हुई है। ये कहा गया है कि भाई इन्वेस्टमेंट आएगा वो यूएई से और उसके बाद में जो है लैंड अवेलेबल करवाना गुजरात सरकार का काम है और इसके साथ साथ जो है फार्मर्स को इंटीग्रेट करने का काम भी जो है गुजरात सरकार का होगा। याद रखना दोस्तों, फूड पार्क जो है वो वेस्ट एशियन कंट्रीज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जैसे हमारे यहाँ पर फर्टाइल लैंड है, अच्छा पानी है, ये दोनों चीज़ों की कमी आपको वेस्ट एशिया के अंदर देखने को मिलती है। तो फूड सिक्योरिटी को बनाने के लिए ये बहुत ज़रूरी है उनके पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और हमको भी चाहिए, क्योंकि हम क्या करेंगे, इससे बहुत कुछ सीखेंगे और हमारे यहाँ पर इनकम जाहिर सी बात है किसानों की ग्रो होती है। उसके बाद बात करते हैं पोर्ट कंस्ट्रक्शन। गुजरात में एक कंपनी है यूएई बेस्ड जिसका नाम है डीपी वर्ल्ड, और साथ में गुजरात सरकार, दोनों के बीच में अग्रीमेंट हुआ है। तो चार अग्रीमेंट जो है इस यात्रा के दौरान जो है अभी तक हुए हैं। आगे कुछ होता है तो वो मैं आपको अपडेट कर दूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा India यूएई रिलेशनशिप की जो गहराई है वहां पर लेकर चलता हूं। ज्यादा पुरानी बात नहीं करेंगे, पिछले जो चार से पांच साल के अंदर डेवलपमेंट हुए उसकी हम लोग बात करें। देखो कुछ दिन पहले मोदी जी खुद जो है यूएई गए थे, वहां पर अबू धाबी का जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है जब वहां पर पहुंचे तो यूएई के प्रेसिडेंट भी उनसे जो है प्रोटोकॉल तोड़ करके उनका जो स्वागत करने पहुंच गए थे। अब 2019 में जब मोदी जी वहां गए थे तो आपको पता होना चाहिए कि वहां का सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड, इसको आप कहते हैं ऑर्डर ऑफ जायद, ये मोदी जी को दिया गया था। इसके साथ साथ दोनों देशों ने कई बार अग्रीमेंट किए हैं और ये कहा है कि हम अपने रिलेशंस को इम्प्रूव करने के लिए डिटरमिन्ड हैं, यानी कि कटिबद्ध हैं। इसके साथ साथ हम अपने ट्रेड को भी बूस्ट करेंगे और इसके लिए हम कोई भी नया इनिशिएटिव लेने को तैयार हैं। तो आप देखेंगे क्या क्या इनिशिएटिव अब तक लिए जा चुके हैं। जो रिसेंट डेवलपमेंट है वो मैं आपको बता रहा हूँ पिछले साल भर के अग्रीमेंट। यहाँ पर एक अग्रीमेंट ये हुआ था कि भाई देखो दोनों देशों के बीच में ट्रेड होता है, जब ट्रेड होता है तो वहां पर पेमेंट भी होती है। तो दोनों ने ये तय किया कि अब हम जो पेमेंट करेंगे वो डॉलर में ना करके हम उसको लोकल करेंसी के अंदर स्विच कर सकते हैं। जैसे कि India का रुपी है और वहां का दिरहम होता है दोस्तों, वहां का क्या होता है, दिरहम होता है। तो इसके द्वारा पेमेंट हो सकती है। अब ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा इशू हो जाता है, कई सारी चीजें इसके अंदर आ जाती हैं। तो ऐसे में ये जो अग्रीमेंट है वहां के सेंट्रल बैंक और साथ में भारत के आरबीआई के बीच में हुआ। अब इसका फायदा क्या होगा, इससे फायदा ये मिलेगा कि जो एक्सचेंज रेट का जो रिस्क है वो कम हो जाता है। इसके साथ साथ बैंकिंग सेक्टर के अंदर दोनों देशों के अंदर कोऑपरेशन बढ़ सकता है और साथ में जो है हम अपने ट्रेड और economic एक्टिविटीज को बूस्ट कर सकते हैं। तो ये अग्रीमेंट पिछले दिनों देखने को मिला था। इसके बाद में ये कहा गया कि भाई यूपीआई, India का यूपीआई आप जानते हैं दुनिया के अंदर सबसे कामयाब स्टोरी में से ये एक स्टोरी है। तो यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस और साथ में यूएई का IPP, instant payment platform, instant payment platform, तो इन दोनों को लिंक करने की बात कही गई थी। इसके अलावा जो स्विच कार्ड है, जैसे कि India का रुपए है, यूएई का स्विच है, इनको भी लिंक किया जाए। अब इसका फायदा क्या हुआ, देखो हमको पता होना चाहिए कि हमारे 3.5 मिलियन लोग, 35 लाख भारतीय यूएई के अंदर रहते हैं। हम भी जाते हैं, ट्रेड भी होता है। तो ऐसे में अगर ये सर्विसेज लिंक हो जाती हैं तो वहां पर पेमेंट का जो सर्विस है, पेमेंट सर्विस तक सबका एक्सेस हो पाएगा और इसके साथ साथ जो कॉस्ट ऑफ पेमेंट है वो कॉस्ट ऑफ पेमेंट बहुत कम हो जाएगी। हो सकता है इसको हम बिल्कुल नेग्लिजिबल लेकर के आए, मतलब पता ही ना चला कि सामने वाले ने पेमेंट किया, उसकी कोई कटिंग हो ही नहीं रही है। तो इसको लेकर ये बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट हो जाता है। मैं आपको ज़्यादा बातें नहीं करूंगा, सिंपल सी बात बताऊंगा आपको कि India यूएई रिलेशनशिप को अगर आप समझना चाहते हैं तो दोस्तों उसके तीन पिलर हैं। पहला है एनर्जी, दूसरा है इकोनॉमी और तीसरा आ जाता है एक्सपेट्रिएट। एक एक करके चर्चा कर लेते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं India की। देखो India, हम जानते हैं कि हमारे पास जो ऑयल है, नेचुरल ऑयल हमारे पास होता नहीं है, तो हम इसको इंपोर्ट करते हैं बाकी देशों से, जैसे कि सऊदी अरब है, आजकल तो हम रशिया से भी इंपोर्ट कर रहे हैं, ईरान की बात करें, दुनिया के अलग अलग देशों से ऑयल इंपोर्ट करके लेकर के आते हैं। जो टोटल हमारा बिल बनता है उसमें से टेन परसेंट जो ऑयल है वो हम यूएई से लेते हैं, मतलब हमारा तीसरा लार्जेस्ट ऑयल सप्लाई भारत के लिए कोई है तो वो यूएई है। अब ऐसा नहीं कि हम सिर्फ ऑयल लेते हैं बाकी कुछ देते नहीं, ऐसा नहीं है। हम लोग भी क्या करते हैं, प्रीशियस स्टोन, साथ में पल्स, उसके साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक मशीनरी जो है वो यूएई को बेचते हैं, क्योंकि उनको भी इन चीज़ों की आवश्यकता जो उनके यहाँ पर अवेलेबल नहीं है, हम उनको सप्लाई कर देते हैं। अगर इस ट्रेड रिलेशनशिप की बात करें, 2022 के अंदर ये ट्रेड रिलेशनशिप 85 बिलियन डॉलर का है। भारत की सरकार चाहती है कि इसको हम 2030 तक 100 बिलियन डॉलर कर दें। और याद रखना, ये हम ऐसा नहीं कह रहे कि ऑयल का बिल बढ़ा दो, नहीं, हम क्या चाहते हैं ऑयल के अलावा जो दूसरे आइटम है उनका ट्रेड ज्यादा होना चाहिए। यूएसए और चाइना के बाद में ये हमारा थर्ड लार्जेस्ट पार्टनर है। और याद रखना, हम जो एक्सपोर्ट करते हैं यूएसए उसका सबसे बड़ा पार्टनर होता है, सेकंड नंबर पर आता है हमारे एक्सपोर्ट में यूएई। अगर हम यूएई की बात करें तो उनके भी सेकंड लार्जेस्ट पार्टनर जो है हम ही हैं। तो ये हमारा ट्रेड रिलेशनशिप है यूएई के साथ में। बात करते हैं हम लोग यहां पर फॉरेन इन्वेस्टमेंट की। देखो भाई, अगर हमको ग्रो करना है तो हम जानते हैं कि इन्वेस्टमेंट चाहिए, और India हो या बाकी कंट्री कहीं भी हो, आप इतिहास पढ़ेंगे तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट का ग्रो होने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। अप्रैल 2000 से लेकर के सितंबर 2022 तक आप देखेंगे तो ये जो इन्वेस्टमेंट है वो 15.2 बिलियन डॉलर रही है। वर्तमान में ये 3 बिलियन डॉलर है और इसको अगर आप दो साल पहले देखेंगे तो 1.03 बिलियन डॉलर थी। हमारा सेवंथ लार्जेस्ट फॉरेन इन्वेस्टर था यूएई। अब आप देखेंगे दो साल के अंदर ये जंप करके चौथी जगह पर आ गया है। इसका मतलब क्या है, यूएई India के अंदर बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड है। हमारा कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप भी है यूएई के साथ में। लास्ट टेन इयर्स में अगर हमने किसी के साथ में फ्री ट्रेड अग्रीमेंट किया है तो वो सिर्फ यूएई है।
एकमात्र अरेबिक कंट्री है जिसके साथ हमारा फ्री ट्रेड अग्रीमेंट है। लास्ट ऐसा अग्रीमेंट हमने 2011 में जापान के साथ किया था। तो वी आर वेरी सीरियस. अब क्वेश्चन ये आता है कि चलो हमको तो समझ में आता है कि हमको ऑयल भी चाहिए, बहुत सारी चीज़ें और हैं वो भी हमको चाहिए होती हैं, लेकिन प्रश्न ये है कि भैया यूएई वाले हमारे अंदर इतना इंटरेस्टेड क्यों हैं? देखो जितने भी अरेबिक कंट्री हैं उनका जो खाना दाना चलता है उस आज के टाइम पर वो ऑयल के आसपास चलता है, लेकिन इनको भी पता है कि आने वाले कुछ समय के अंदर ये ऑयल खत्म हो जाएगा तो तब हम करेंगे क्या। तो ऐसे में सऊदी अरब हो, यूएई हो, ये सब के सब अपने व्यापार के, अपने इकोनॉमी के पोर्टफोलियो को वाइड करना चाहते हैं। तो ऑयल के अलावा ये लोग निकल करके, जैसे अभी मैंने आपको बताई फूड पार्क की, तो फूड इंडस्ट्री के अंदर ये इंटरेस्टेड है। इसके साथ साथ ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर, इस पर भी जो है यूएई बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहा है। और इसके साथ साथ आप देखेंगे रियल एस्टेट के अंदर आप देखते हैं बड़ी बड़ी बिल्डिंगें, अच्छे कंस्ट्रक्शन आपको यहीं पर देखने को मिलते हैं। तो जब ये अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं तो इनको एक रिलायबल पार्टनर चाहिए, india ऐसा पार्टनर है। इसके बाद में चलो यहां से बहुत सारा पैसा आपने ऑयल से कमा लिया तो उस पैसे को क्या कर सकते हैं, पैसे को पैसा कमाता है, इसको हम इन्वेस्ट कर सकते हैं। इन्वेस्ट कहाँ करें? बोले india एक बहुत ही अच्छी डेस्टिनेशन है इन्वेस्टमेंट करने के लिए, क्योंकि यूएई भी मानता है कि हमको भी आगे बढ़ना है, तो उन्होंने भी अपने लक्ष्य तय किए हैं। जैसे कि वो चाहते हैं कि उनका जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है उसको भी ग्रो करना है, 2031 तक डबल करके चलेंगे, तो वहां पर भी india बहुत अच्छा रोल प्ले कर सकता है, इंडियंस बहुत अच्छी मात्रा में वहां पर काम करते हैं, तो they are very much interested. इसके साथ साथ उनको पता है india डिपेंडेबल पार्टनर है, हमको ऑयल चाहिए, तो कहने का मतलब क्या है, हम मिलजुल करके काम कर सकते हैं। इसके साथ साथ जब भी आप किसी इंडस्ट्री में काम करते हैं, गवर्नमेंट के अंदर काम करते हैं, आपको एक्सपर्ट्स की आवश्यकता पड़ती है। तो एक ट्रेंड होता था पुराने टाइम पर कि जितने भी एक्सपर्ट हैं ना वेस्ट कंट्रीज से आएंगे, मतलब क्या है, यूरोप से आएंगे, अमेरिका से आएंगे। अब ये क्या करते हैं कि देखो हमको पता है कि भारतीयों के अंदर बहुत सारा टैलेंट है, यही लोग हैं जो आईटी इंडस्ट्री के अंदर पूरी दुनिया के अंदर छाए हुए हैं। तो बोले बाकी लोगों को एम्प्लॉय करने के साथ साथ इंडियंस पर ज़्यादा आप रिलाई कीजिए, उनको ज़्यादा से ज़्यादा भर्ती कीजिए। इसके साथ साथ ये लोग india के जो वेपन्स हैं, डिफेंस इंडस्ट्री के अंदर ही बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं। जैसे कि अगर हम ब्रह्मोस की बात करें तो ये चाहते हैं कि भैया ब्रह्मोस इनको दी जाए, उस पर कंस्ट्रक्शन मिल करके जो है उसकी मैन्युफैक्चरिंग की जाए। बहुत सारे डिफेंस आइटम्स ऐसे हैं जिसके अंदर यूएई चाहता है कि india और वो मिल करके काम करें। इसके साथ साथ आप हिस्टोरिकल तौर पर उठा करके देखिए, जहां पर भी टेररिज्म की बात आई है, आतंकवाद जैसे मुद्दों की बात आई है, यूएई ने खुल करके भारत का सपोर्ट किया, तो हमारे लिए भी क्या है, ये रिलायबल पार्टनर बन जाता है। तो ठीक है दोस्तों, तो मैंने आपको बताया कि भाई india और यूएई का रिलेशनशिप आज के टाइम पर कहां पर स्टैंड करता है। बहुत कम समय में मैंने इसको बताने का प्रयास किया है। कभी वीडियो का टाइम मिलेगा तो मैं आपको जो है डिटेल्ड वीडियो भी बता बनाऊंगा, जैसे कि कहाँ से इसकी शुरुआत होती है, क्या क्या इसके अंदर उतार चढ़ावा है, क्या क्या नए नए चैलेंज हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में जरूर बताइएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल यहाँ पर गिवन है, फेसबुक आईडी यहाँ पर गिवन है। इसके साथ साथ जो है आप वेबसाइट हो, इंस्टाग्राम हो, ट्विटर हो, लिंक्डइन हो, यूट्यूब पर जुड़ सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस करके नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much and see you all in the next video. Bye bye.